जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education your future में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ class 10th Hindi से छः नंबर का निबंध। दोस्तों यह आपके एग्जाम में छः नंबर का पूछा जाएगा। तो दोस्तों एग्जाम होगा या नहीं होगा ये सरकार के ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, बट आपके ऊपर क्या डिपेंड करता है, आपको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, ठीक है, इसको मुझे कमेंट करके बता दीजिए। यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों मैं आपके एग्जाम की तैयारी कराऊं, यदि आप नहीं पढ़ना चाहते हैं तो मैं दोस्त, दोस्तों किसी दूसरे टॉपिक पर वीडियो बनाना स्टार्ट करूं, ठीक है। अपना राय कमेंट में मुझे जरूर दीजिएगा। यदि आप तैयारी करना चाहते हैं बोर्ड एग्जाम 2021 की तो मैं आपका पूरा बोर्ड एग्जाम 2021 का तैयारी करा दूँ। यदि नहीं करना चाहते तो मुझे ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम बताते हैं आपको इसमें निबंध। देखिए दोस्तों निबंध आपका एग्जाम में छह नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे तीन आपका करा दे रहा हूँ निबंध, ठीक है। यदि आपके बुक में या गाइड में से तैयार करना चाहते हैं तो आप वहां से तैयार कर लीजिए इस तीनों को, नहीं तो मैंने सभी का यहाँ पे निबंध दे दिया है, वो भी शॉर्टकट में, ठीक है। जितना मैं लिखाया हूँ यहाँ पे, यदि आप उतना लिख देते हो एग्जाम में तो आपका छः नंबर वहाँ पे पक्का हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए, पहला आपका निबंध है प्रदूषण की समस्या और समाधान, ठीक है। दूसरा है स्वदेश प्रेम करके देगा या देश प्रेम करके के देगा या सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये करके बोल देगा। ये तीसरा दोस्तों, तीसरा जो है आपका ये कोरोना वायरस पर मैंने बना दिया। दोस्तों मैं उससे तो दो ही पर बनाने वाला था, फिलहाल ये तीसरा जो है अभी बच्चे कमेंट करके बोलते सर आप कोरोना वायरस पर नहीं बनाए, क्योंकि ट्रेंडिंग चल रहा है दोस्तों कोरोना वायरस, तो हो सकता है आपके एग्जाम में इस बार ये कोरोना वायरस से ही पूछ लिया जाए, ठीक है। बट आप कोरोना वायरस को तैयार नहीं करना चाहते हैं तो ये प्रदूषण की समस्या और समाधान को तैयार कर लीजिए, स्वदेश प्रेम को तैयार कर लीजिए। यहां से मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों आपके एग्जाम में फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों बारी बारी से सभी निबंध को मैं यहाँ पे देख लेता हूँ। तीन निबंध मैंने यहाँ पे लिखा है, तीनों के बारे में यहाँ विस्तार से हम जान लेते हैं, ठीक है। तो पहला है आपका निबंध दोस्तों प्रदूषण की समस्या और समाधान, ठीक है। तो मैं बताऊं दोस्तों, जब भी आप निबंध लिखिएगा पहला प्रस्तावना स्केच डालिएगा और लास्ट में उपसंहार, ठीक है। ये दो स्केच आपको मालूम रखना है कि हमें आपको पहले प्रस्तावना लिखना है, लास्ट में उपसंहार लिखना है, ठीक है। बीच में क्या स्केच डाल के लिख रहे हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो निबंध को आप रटने के चक्कर में मत पड़िएगा, क्योंकि निबंध जो है वो समझा जाएगा। यदि आप समझ लेते हैं निबंध किस तरीके से लिखा जाता है एग्जाम में, तभी आप कर पाओगे अच्छे से, अन्यथा नहीं कर पाओगे, ठीक है। अगर रटने के चक्कर में पढ़ोगे तो ये भूल ही जाओगे, ठीक है, क्योंकि निबंध जो होता है वो अढ़ाई सौ वर्ड में लिखना होता है। चलिए देख लेते हैं दोस्तों, प्रदूषण की समस्या और समाधान, पहला स्केच डालिएगा प्रस्तावना, ठीक है। विज्ञान के इस युग में मानव को जहां कुछ वरदान मिले हैं वहां कुछ अभिशाप भी मिले हैं। प्रदूषण एक ऐसा अभिशाप है जो विज्ञान की कोख में से जन्मा है और जिसे सहने के लिए अधिकांश जनता मजबूर है। इतना आप प्रस्तावना में लिख दीजिएगा। उसके बाद अब समझ लेते हैं प्रदूषण का अर्थ, ठीक है दोस्तों। हम उम्मीद करते हैं कि आप नोट बना रहे हैं, नोटबुक बना रहे हैं और सभी को इसमें लिख रहे हैं, ठीक है। लिख लीजिए दोस्तों, मैं गारंटी जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं मैं उसका गारंटी ले रहा हूं कि आपके एग्जाम में फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए देखिए अब अगला इसके डाल दीजिएगा प्रदूषण का अर्थ। प्रदूषण का अर्थ है प्राकृतिक संतुलन में दोष पैदा होना, न शुद्ध वायु मिलना, न शुद्ध जल मिलना, न शुद्ध खाद्य मिलना, न शांत वातावरण मिलना, यह है प्रदूषण का अर्थ। अब समझ अगला इसके डालिएगा प्रदूषण के प्रकार। आप जब भी निबंध लिखिएगा कम से कम पांच स्केच तो डालिएगा ही डालिएगा, पांच स्केच से कम मत लिखिएगा, ठीक है। अढ़ाई सौ वर्ड आपको पूरा करना ही है। देखिए मुख्यतः प्रदूषण तीन प्रकार का होता है, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, पहले हम देख लेते हैं वायु प्रदूषण को, ठीक है। मैंने यहाँ पे तीन प्रकार बताया आपको, कौन सा, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण। तो पहले आप देख लीजिए वायु प्रदूषण को। कल कारखानों का धुआं, मोटर वाहनों का काला धुआं आदि वायु में मिलकर वायु को प्रदूषित करते हैं, जिससे मनुष्य के फेफड़ों में असाध्य रोगों को जन्म देते हैं, ठीक है। फेफड़ों में क्या देते हैं, असाध्य रोगों का जन्म देते हैं। ये क्या, वायु प्रदूषण। जल प्रदूषण क्या है, कल कारखानों का दूषित जल नदी नालों में मिलकर भयंकर जल प्रदूषण पैदा करता है, जिससे अनेक बीमारियां पैदा होती हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों तीसरा देख लीजिए, तीसरा प्रकार ध्वनि प्रदूषण। मनुष्य को रहने के लिए शांत वातावरण चाहिए, परंतु आजकल कारखानों का शोर, यातायात का शोर, मोटर गाड़ियों का शोर, लाउड स्पीकरों का शोर आदि से मनुष्यों में तनाव उत्पन्न होने लगा है या लगता है, ठीक है। इतना हमने लिख लिया है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट स्केच की तरफ, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट स्केच क्या है। देखिए दोस्तों नेक्स्ट स्केच है प्रदूषणों के दुष्परिणाम। देखिए उपयुक्त प्रदूषणों के कारण मानव के स्वस्थ जीवन को खतरा पैदा हो गया है। खुली हवा में लंबी सांस लेने तक को तरस गया है आदमी। गंदे जल के कारण बीमारियां फसलों में चली जाती हैं, जो मनुष्य के शरीर में पहुंचकर घातक बीमारियां पैदा करती हैं। भोपाल गैस कारखाने से गिरी गैस के कारण हजारों लोग मर गए, कितने अपंग हो गए, ठीक है दोस्तों। यहाँ देखिए कितने अपंग हो गए। पर्यावरण प्रदूषण के कारण न समय पर वर्षा आती है, न सर्दी गर्मी का चक्र ठीक चलता है। सूखा, बाढ़, ओला आदि प्राकृतिक प्रकोपों का कारण भी प्रदूषण है। ये तो रहा प्रदूषणों का दुष्परिणाम, ठीक है। अब प्रदूषण के कारण को जान लीजिए। प्रदूषण के कारण, प्रदूषण को बढ़ाने में कल कारखाने, वैज्ञानिक साधनों का अधिक उपयोग, फ्रिज, कूलर, वातानुकूलन, ऊर्जा संयंत्र आदि कारण है। प्राकृतिक संतुलन का बिगड़ना भी मुख्य कारण है। वृक्षों को अंधाधुंध काटने से मौसम का चक्र बिगड़ा है। घनी आबादी वाले क्षेत्रों में हरियाली न होने से भी प्रदूषण बढ़ा है। क्लियर हो गया दोस्तों? इतना स्केच आप लिख लीजिए, कम से कम पांच स्केच आपको लिखना है। पहला तो प्रस्तावना, उसका लास्ट में उपसंहार, बीच में जिसके बारे में पूछा जाए उसके कारण दे दीजिए, लक्षण दे दीजिए, ठीक है। ये सब आपको वहां पे कर देना है, ठीक है। अब लास्ट देख लीजिए दोस्तों उपसंहार। उपसंहार में आपको लिखना है विभिन्न प्रकार के प्रदूषण से बचने के लिए चाहिए कि अधिक से अधिक पेड़ लगाए जाएं, हरियाली की मात्रा अधिक हो, सड़कों के किनारे घने वृक्ष हो, आबादी वाले क्षेत्र खुले हो, हवादार हो, हरियाली से ओतप्रोत हो, कल कारखानों को आबादी से दूर रखना चाहिए और उनसे निकले प्रदूषित मल को नष्ट करने के उपाय सोचना चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये रहा आपका प्रदूषण से संबंधित, ठीक है। जब भी प्रदूषण से संबंधित निबंध पूछेगा तो कुछ इस प्रकार से आपको लिखना है, ठीक है। और दोस्तों लिखकर इसको पाँच से छह बार इसको पढ़िए, मन में पढ़िए, ठीक है। जब इसको मन में आप पढ़ेंगे फिर इसको आप एक अलग नोटबुक पे एक रफ पर लिखने का प्रयास करिए, देखिए आपका तैयार हो जाएगा, ठीक है। लेकिन रट्टा नहीं मारनी है, ठीक है। रट्टा के पीछे पढ़ोगे दोस्तों एग्जाम में पहुंचते पहुंचते भूल जाओगे, ठीक है। भगवान से मनाओ कि आपका एग्जाम कराया जाए। अगर आप एग्जाम आपका हो रहा है तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस जगेगा दोस्तों, एग्जाम कैसे दिया जाता है, ठीक है। अभी नहीं तो डायरेक्ट आप इंटर में एग्जाम दोगे जब, तब कंफ्यूजन पड़ोगे, आप डर आपके अंदर हटेगा नहीं, ठीक है। क्योंकि अभी आप हाई स्कूल में एग्जाम नहीं दियो, डायरेक्ट इंटर में दोगे तो वो डर बना रहेगा किस तरीके से पेपर दिया जाए, कैसे दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों भगवान से मनाओ कि आपका एग्जाम हो जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट निबंध की तरफ। देखिए दोस्तों दूसरा निबंध है स्वदेश प्रेम या देश प्रेम या सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। दोस्तों इस तरीके से पूछा जा सकता है, कोई एक करके बोलेगा तो ध्यान दीजिए तीनों का आंसर आपको वही देना है, ठीक है। तो सबसे पहला स्केच होगा, जब भी निबंध लिखेंगे आप तो प्रस्तावना सबसे पहला आपका स्केच होगा, ठीक है। तो चलिए प्रस्तावना को देख लेते हैं। यहाँ पे प्रत्येक सहृदय व्यक्ति में स्वदेश व्यक्ति में देश प्रेम की भावना होती है। जिस हृदय में अपने देश के प्रति अनुराग नहीं है वह भावना शून्य संवेदना विहीन अर्थात पत्थर के समान है। जननी और जन्मभूमि को स्वर्ग से बढ़कर माना गया है। अब देखिए दोस्तों स्वदेश प्रेम का अभिशाप, नेक्स्ट स्केच। देश प्रेम का तात्पर्य यह है कि जिस देश में हमने जन्म लिया है उसके प्रति अपने कर्तव्य का पालन करे। हमारे हृदय में देश के लिए त्याग एवं बलिदान की भावना होनी चाहिए। सच्चा देश प्रेमी इन्हीं भावनाओं से भरा होता है। देश से वह कोई अपेक्षा नहीं रखता, किंतु आवश्यकता पड़ने पर देश के लिए वह अपना तन मन धन सब कुछ समर्पित करने के लिए तत्पर रहता है। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए दोस्तों स्केच, देश प्रेम का क्षेत्र। देश प्रेम का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल के अनुसार राष्ट्र के तीन तत्व हैं, भूमि, जन और संस्कृति। हमें इन तीनों से प्रेम होना चाहिए, तभी हम सच्चे देश प्रेमी हैं। जिसे अपने देश का भौगोलिक ज्ञान नहीं है, जो यहाँ की भूमि, पर्वत, नदियों से परिचित नहीं, वह देश प्रेमी नहीं हो सकता। ठीक है दोस्तों, देखिए आपको रट्टा नहीं मारनी, मैं बार बार बोल रहा हूं आपको रट्टा नहीं मारना। ठीक है, इसको समझना है, वर्डों को समझना है कि किस वर्डों की तरफ ले जा रहा है हमें, उन्हीं वर्डों को अपने थॉट से एग्जाम में लिखना है। ठीक है, बट आपको क्या करना है, स्केच को याद रखना है, किस स्केच में क्या लिखना है। ठीक है, चलिए देखिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है देशभक्तों की कामना। देशभक्तों की कामना होती है अपने देश पर प्राण न्यौछावर करने की। वे देश के लिए जीते हैं और वे देश के लिए मर मिटते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन में देश प्रेम की प्रेरणा देने वाले कवि माखनलाल चतुर्वेदी को निम्न पंक्तियों पर उल्लेखनीय है। तो देखिए दोस्तों, मुझे तोड़ लेना बनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाते वीर अनेक। ठीक है दोस्तों, ये रहा देशभक्तों की कामना। चलिए नेक्स्ट स्केच की तरफ चलते हैं, देखते हैं उसमें क्या करना है। तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट स्केच है आपका देश के प्रति कर्तव्य। जिस देश में हम उत्पन्न हुए, पले बढ़े और जीवन यापन किया, उसके प्रति हमारा कर्तव्य बनता है देश के लिए अपने प्राणों का बलिदान करने वाले सैनिक जो सीमा की सुरक्षा करते हैं, केवल वे ही देशभक्त नहीं हैं, अपितु कक्षा में मनोयोग से पढ़ाने वाला वह अध्यापक भी उतना ही देशभक्त है जो भावी पीढ़ी को सद्विचार एवं सद्गुण प्रदान कर रहा है। क्लियर हो गया दोस्तों, ये देश के प्रति कर्तव्य हो गया। देखिए नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, देश प्रेम एक स्वाभाविक भावना। देश प्रेम की भावना व्यक्ति में स्वाभाविक रूप से निहित रहती है, किंतु कभी-कभी स्वार्थ, लोभ, लालच आदि के कारण व्यक्ति अपने देश से गद्दारी भी कर जाता है। प्रत्येक व्यक्ति अपने देश के प्रति अनुराग रखता है, भले ही वहां की स्थितियां प्रतिकूल ही क्यों ना हो। ठीक है, लास्ट पॉइंट देखिए दोस्तों, उपसंहार। मैंने आपको क्या बताया, जब भी आप निबंध लिखिएगा पहला पॉइंट प्रस्तावना, दूसरा पॉइंट उपसंहार आपको लिखना ही है। ठीक है, लास्ट पॉइंट ध्यान दीजिएगा।
हमें इन देशभक्तों से प्रेरणा लेकर देश के प्रति त्याग एवं बलिदान का पाठ पढ़ाना है, तभी हम देश के प्रति अपने कर्तव्य का पालन कर सकेंगे। देश प्रेम में दिखावे की जरूरत नहीं है, अपितु इस भाव को हृदय में धारण करने की आवश्यकता है। सच्चा देश प्रेमी अपने सुख समृद्धि की नहीं अपितु देश सुख समृद्धि की भावना करता है। क्लियर हो गया दोस्तों, समझ में आ गया। तो चलिए लास्ट हम देख लेते हैं निबंध कोरोना वायरस पर, ठीक है। अब देखिए दोस्तों तीसरा है कोरोना वायरस, कोरोना वायरस पर निबंध, ठीक है। यह ट्रेंडिंग चल रहा है इसमें, इसलिए मैंने इस पे कोरोना वायरस पर आपका यहाँ पे एक निबंध लिखा दिया है, ठीक है। हो सकता है आपको एग्जाम में पूछ ले, ठीक है, क्योंकि नया है और नया टॉपिक है, नया टॉपिक पे पूछा जा सकता है। क्लियर, चलिए देख लीजिए, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। प्रस्तावना, पहले आप स्केच डालेंगे हमेशा प्रस्तावना। प्रस्तावना में क्या है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को महामारी घोषित कर दिया है। कोरोना वायरस बहुत सूक्ष्म लेकिन प्रभावी वायरस है। कोरोना वायरस मानव के बाल की तुलना में 900 गुना छोटा है, लेकिन कोरोना का संक्रमण दुनिया भर में तेजी से फैल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट स्केच होगा कोरोना वायरस क्या है, ठीक है। जब भी जो भी लिखना है आपको, पहले आपको प्रस्तावना लिखना है, उसके बाद लास्ट में उपसंहार लिखना है, बीच में जो आप स्केच डालेंगे उसी से रिलेटेड डालना है, ठीक है। क्या है लक्षण, क्या है इसके, ठीक है, कारण क्या है, इसी सबको डालना है स्केच में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों कोरोना वायरस क्या है। कोरोना वायरस एक संबंध वायरस के परि, ऐसे परिवार से है जिसके संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है। इस वायरस को पहले कभी नहीं देखा गया है। इस वायरस का संक्रमण दिसंबर में चीन के वुहान में शुरू हुआ था। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। अब तक इस वायरस को फैलने से, यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, फैलने रहेगा, फैलने से रोकने वाला कोई टीका नहीं बना है, ठीक है। इसके संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और गले में खराश जैसी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। क्लियर हो गया, आपने लिख लिया कोरोना वायरस क्या है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए, क्या है इस बीमारी के लक्षण। अब इसके लक्षण लिख दीजिए, ठीक है, कोरोना के लक्षण लिख दीजिएगा यहाँ पे अगला स्केच देखिए, कोविड नाइन्टीन कहिए या तो कोरोना वायरस में पहले बुखार होता है, इसके बाद सूखी खांसी होती है और फिर एक हफ्ते बाद सांस लेने में परेशानी होने लगती है। इन लक्षणों का हमेशा मतलब यह नहीं है कि आपको कोरोना वायरस का संक्रमण है। कोरोना वायरस के गंभीर मामलों में निमोनिया, सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी, किडनी फेल होना और यहाँ तक कि मौत भी हो सकती है। जुकाम और फ्लू के वायरसों में भी इसी तरह के लक्षण पाए जाते हैं। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए नेक्स्ट स्केच की तरफ चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट स्केच क्या है। देखिए दोस्तों नेक्स्ट स्केच है, कोरोना वायरस का संक्रमण हो जाए तब तब क्या करें। देखिए इस समय कोरोना वायरस का कोई इलाज नहीं है, ठीक है, लिखना आपको यही है क्योंकि अब तो वैक्सीन आ गया है, लेकिन आपको लिखना इसी प्रकार से, ठीक है। लेकिन इसमें बीमारी के लक्षण कम होने वाली दवाइयां दी जा सकती हैं। जब तक आप ठीक ना हो जाएं तब तक आप दूसरे से अलग रहें। कोरोना वायरस के इलाज के लिए वैक्सीन विकसित करने पर काम चल रहा है। इस साल के अंत तक इंसानों पर इसका परीक्षण कर लिया जाएगा। कुछ अस्पताल इसका परीक्षण तो कर लिया गया है, फिलहाल आपको यही लिखना है, ठीक है, क्योंकि अभी कोरोना का जो लक्षण है बढ़ता ही जा रहा है, तो जिस प्रकार से मैंने लिखा है इसी प्रकार से आपको लिखना है, ठीक है। कुछ अस्पताल एंटीवायरस दवा का भी परीक्षण कर रहे हैं। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं, देखते हैं क्या है नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट नेक्स्ट स्केच है आपका, क्या है इससे बचाव के उपाय। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से बचने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इनके मुताबिक हाथों को साबुन से धोना चाहिए। अल्कोहल या एल्कोहल आधारित हैंड रब का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। खांसते और छींकते समय नाक और मुंह रुमाल या टिश्यू पेपर से ढककर रखें, ठीक है, किससे दोस्तों, टिश्यू पेपर से। अगला पॉइंट है दोस्तों, जिन व्यक्तियों को कोल्ड और फ्लू के लक्षण हो उनसे दूरी बनाकर रखें। अगला पॉइंट दोस्तों, अंडे और मांस के सेवन से बचें। अगला पॉइंट है दोस्तों, जंगली जानवरों के संपर्क में आने से बचें, ठीक है दोस्तों, यहां तक क्लियर हो गया। चलिए दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पर। तो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, मास्क पहनने का तरीका। मास्क पर सामने से हाथ नहीं लगाना चाहिए। दूसरा है, अगर हाथ लग जाए तो तुरंत हाथ धोना चाहिए। मास्क को ऐसा पहनना चाहिए कि आपकी नाक, मुंह और दाढ़ी का हिस्सा उससे ढका रहे, ठीक है। मास्क उतारते वक्त भी मास्क की लास्टिक या फीता पकड़कर निकालना चाहिए। मास्क नहीं छूना चाहिए। हर रोज मास्क बदल दिया जाना चाहिए, ठीक है। ये मास्क पहनने का तरीका, ठीक है। अब लास्ट पॉइंट है उपसंहार। दोस्तों कोरोना वायरस से रिलेटेड जो आपका निबंध है, लास्ट पॉइंट क्या है, उपसंहार, ठीक है। चलिए उपसंहार को हम देख लेते हैं। लगभग 18 साल पहले सार्स वायरस से भी ऐसा ही खतरा बना था। 2002 से 2003 में सार्स की वजह से पूरी दुनिया, यहाँ लिखिए पूरी दुनिया, ठीक है, दूरी लिख दिया मैंने, सॉरी, पूरी दुनिया में 700 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई थी। पूरी दुनिया में हजारों लोग इससे संक्रमित हुए थे। इसका असर आर्थिक गतिविधियों पर भी पड़ा था।
कोरोना वायरस के बारे में अभी तक इस तरह के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं कि कोरोना वायरस पार्सल, चिट्ठियों या खाने के जरिए फैलता है। कोरोना वायरस जैसे वायरस शरीर के बाहर बहुत ज़्यादा समय तक जिंदा नहीं रह सकते, ठीक है, या रह सकते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। जितना मैंने यहाँ पे तीन निबंध कराया है, यदि आप तीनों को तैयार कर लेते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं दोस्तों, आपके एग्जाम में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा और यहाँ से आपका अच्छा नंबर पक्का हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। तो दोस्तों चलिए हम आपसे मिलते हैं हम अगले वीडियो में ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिकों के साथ जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इससे जुड़कर पूरा लाभ उठा सकते हैं। बाकी आपकी मर्जी, अगर आप करना चाहते हो तो जरूर करें, ठीक है, और नहीं करना चाहते तो आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। दोस्तों आपको सब्सक्राइब करने से ये फायदा होगा कि जो भी वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों और टॉपिकों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।